हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में और हम बात करने वाले हैं बेहद ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट को लेकर के। तो आइए इसके एक एक पॉइंट को देखते हैं और समझते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि I O C Limited के नए अध्यक्ष नियुक्त कर दिए गए हैं श्रीकांत माधव वैद्य, और ये रहे श्रीकांत माधव वैद्य अध्यक्ष। जैसा कि आप जानते हैं कि चेयरमैन या फिर कह सकते हैं चेयरपर्सन। तो I O C Limited के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त कर दिए गए हैं? तो श्रीकांत माधव वैद्य। ये वर्तमान में I O C Limited के निदेशक यानी कि डायरेक्टर हैं रिफाइनरी के, और ये एक जुलाई को ये कार्यभार संभाल लेंगे I O C Limited के अध्यक्ष के रूप में। कहने का मतलब है कि ये अभी सिर्फ और सिर्फ नियुक्त किए गए हैं, बने नहीं हैं। एक जुलाई को ये बन जाएंगे और इनका जो कार्यकाल होने वाला है इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस तक इनका कार्यकाल यानी कि तीन वर्षों तक इनका कार्यकाल होगा। यदि हम बात करें कि वर्तमान में I O C Limited के अध्यक्ष कौन हैं, तो संजीव सिंह, और ये रहे संजीव सिंह। इनके स्थान पर ही श्रीकांत माधव I O C Limited के अध्यक्ष बनेंगे। यहाँ पर बात करेंगे I O C Limited को लेकर के, जिसका पूरा नाम है Indian Oil Corporation Limited यानी कि भारतीय तेल निगम लिमिटेड, जो है भारत सरकार की सबसे बड़ी एकीकृत तेल शोधन और विपणन करने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है। स्थापना उन्नीस सौ उनसठ को किया गया था। मुख्यालय है नई दिल्ली में। यदि हम बात करें और पीछे भी हमने बात किया कि वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, तो ये रहे संजीव सिंह। एक और भी इम्पोर्टेंट बात करना चाहेंगे कि N T P C Limited के डायरेक्टर यानी कि ऑपरेशंस डायरेक्टर बना दिए गए हैं कौन, इसे जानने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहां से जाकर के आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।